नमस्कार, satya hindi पे sharat ki do tuk में आपका स्वागत है। मैं हूं शरद प्रधान और आज हम बात करेंगे sanatan dharma पे। जी हाँ, sanatan dharma एक इतना हॉट सब्जेक्ट बन गया है कि पॉलिटिकल पार्टीज लग गई हैं इसको भुनाने में। sanatan dharma एक बहुत ही, इसमें कोई शक नहीं है कि भारत के अधिकतर लोग sanatan dharma फॉलो करते हैं, लेकिन उसको एक पॉलिटिकल एडवांटेज और डिसएडवांटेज में कन्वर्ट करना ये कहां तक उचित है। और जिस तरीके की बातें कही जा रही हैं, खासतौर से सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी इसमें यह दर्शाने का प्रयास कर रही है कि sanatan dharma उनकी एक्सक्लूसिव प्रॉपर्टी है और जिस तरीके का वो sanatan dharma प्रैक्टिस करते हैं वही आज की डेट में उसको कहा जा रहा है कि राष्ट्र का धर्म है। और बोथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और खासतौर से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, अभी वो महाकालेश्वर मंदिर उज्जैन में गए थे, वहां पे उन्होंने ये बात कही कि ये तो हमारा राष्ट्र धर्म है। और इस तरीके की बातों को ट्विस्ट कर देना की, आप देख रहे हैं, आप ये खबर छपी है कि Sanatan Dharma is national religion of Bharat, Adityanath. ऐसा किया जा रहा है, कोई sanatan dharma कोई नई चीज है, इसको इस तरीके से प्रोजेक्ट करना ये जो है कहां तक उचित है। और जो भी इस पे क्वेश्चन उठाएगा वो देश विरोधी हो गया, देशद्रोही हो गया, और या वो एंटी हिंदू हो गया। इस तरीके की शक्ल दी जा रही है और इसको बार बार इक्वेट किया जाता है उससे, ये कह करके कि sanatan dharma को खत्म करने के लिए बहुत से लोग आए और उसमें फिर मुगल आ जाते हैं, फिर वो हिंदू मुस्लिम एंगल घूम फिर के वो लाने का प्रयास है। और अभी जो ये इशू उठा है वो डीएमके के लीडर जो एमके स्टालिन के बेटे udhayanidhi stalin ने एक बहुत ही गलत स्टेटमेंट मैं कहूंगा जिस तरीके से उन्होंने दिया इसके बारे में, क्योंकि इस देश में किसी भी धर्म को, किसी भी सेक्ट को, धर्म के सेक्ट को इस तरीके से बुरा भला कहना बिल्कुल उचित नहीं है और अनएक्सेप्टेबल है। और उन्होंने जिस तरह कहा कि sanatan dharma को खत्म कर देना चाहिए, उसके बाद उन्हें क्लैरिफिकेशंस देने पड़े, लेकिन उसी से लेके कंट्रोवर्सी शुरू हुई और बीजेपी वाले अब बार बार ये चाहते हैं इसमें कि जो इंडिया अलायंस का क्योंकि पार्ट है डीएमके, तो कांग्रेस जो कि मेन पॉलिटिकल पार्टी है ये 28 पार्टीज के इंडिया ऑपोजिशन अलायंस में, वो अपना स्टैंड बताए कि वो दयानिधि के साथ हैं कि नहीं है, वो उदयनिधि के साथ हैं कि नहीं है। तो ये तो मुझे लगता है कांग्रेस को ट्रैप में फंसाने की बात है। पॉलिटिकली आदमी के पॉलिटिकल अलायंस है, कोई इसमें जरूरी नहीं कि आइडियोलॉजिकली सब लोग एक ही हों, पहली चीज ये है। लेकिन बहरहाल इसमें हम डिटेल में बात करेंगे। हमारे साथ आज मौजूद है बहुत ही एक खास मेहमान, हमारे दोस्त, हमारे पुराने साथी राहुल देव, जिनको आप सब जानते हैं, वो टीवी पर्सनालिटी रहे हैं, देश के जाने माने टॉप जर्नलिस्ट में से हैं और आजकल उनको एक विशेष इंटरेस्ट है, स्टडी कर रहे हैं धर्म और स्पिरिचुअलिटी पे। तो राहुल, welcome, आपका सत्य हिंदी में स्वागत है। और आपसे हम पहले चीज समझना चाहेंगे, नमस्कार, कि ये sanatan dharma का जो डिक्शनरी मीनिंग क्या है, फिर हम प्रैक्टिस में आए।
धन्यवाद शरद। जो भी हिंदी जानता है,
जी।
धन्यवाद शरद। जो भी हिंदी जानता है वो जानता है सनातन का मतलब क्या है। सनातन जिसको अंग्रेजी में हम कहेंगे इटर्नल, यानी ऐसी चीज, ऐसी वस्तु, ऐसे मूल्य, जीवन शैली, कुछ भी जो हमेशा रहती है, जो अजर है, अमर है, पहले भी थी, आज भी है और आगे भी रहेगी।
रहती है।
वो उसको अलग-अलग हमारे यहाँ शास्त्रों में अलग अक्षर भी कहा गया है जिसका कभी क्षरण नहीं होता। अव्यय भी कहा गया है जो कभी खर्च नहीं होती, खत्म नहीं होती, अविनाशी कहा गया है। ये सब सनातन के पर्यायवाची के रूप में आप देख सकते हैं। और दुनिया के हर धर्म में, हर जो प्रमुख धर्म है उसमें एक सनातन अंश होता है और एक असनातन यानी युगानुकूल अंश होता है, जो समय के अनुसार बदलता है, वो परिवर्तनशील है। लेकिन कुछ उसके केंद्रीय तत्व होते हैं, सनातन तत्व होते हैं। जो सनातन है वो सार्वभौमिक भी होगा, ठीक है। जो इटर्नल है वो यूनिवर्सल भी होगा।
ठीक, वो यूनिवर्सल भी होगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक है।
बहुत लॉजिक की बात है। So whatever is eternal is also universal.
लेकिन जिस तरीके,
अब भारत में अब सनातन जो शब्द है ये अभी शुरू से उस तरह इस रूप में प्रचलित कभी भी नहीं था।
बिल्कुल,
सनातन बनाम अन्य, ये जो <laughs> युद्ध शुरू हुआ, ये
हाँ।
कई 150, 200, 250 साल पहले जब आर्य समाज बहुत प्रबल हुआ, दयानंद सरस्वती जी ने उसमें कर्मकांड और मूर्ति पूजा आदि का विरोध करते हुए केवल शुद्ध वैदिक धर्म पर, वैदिक मूल्यों पर आधारित जीवन पद्धति की वकालत की और उसका बहुत जोर शोर से प्रचार किया। तो एक बहुत बड़ी संख्या हिंदुओं की ऐसी थी जो मूर्ति पूजा में विश्वास करती थी। बहुदेववाद यानी अलग अलग देवों में, जो मतलब शिव में, राम में, कृष्ण में, इन सब में विश्वास करती थी। शैव, वैष्णव, शाक्त, ये सब जो हम एक वैदिक काल है, एक वैदिक उत्तर वैदिक काल है, ये पौराणिक धर्म है।
उस हाँ, एक
पुराणों की रचना जब से शुरू हुई तब से ये राम और कृष्ण और शिव और लक्ष्मी, पार्वती, दुर्गा, काली, ये जो हमारे विभिन्न देव हैं, ये वैदिक देवता नहीं है उस रूप में, ये वेदों के बाद आए हैं। उसके बीच में
और इसीलिए वैदिक काल के जो स्वामी दयानंद ने जो है यही चीज प्रचार किया इसी बात का कि जो चीज वैदिक काल के बाद में आई है वो ओरिजिनल नहीं है, और जो असली धर्म है वो वेद के हिसाब से फॉलो कर रही है, जिसमें मूर्ति पूजा का कोई स्कोप नहीं है।
हाँ,
इसी वजह से सबसे पहला जो विरोध आपने सही कहा कि उन्होंने खड़ा किया सनातन प्रक्रिया के खिलाफ, जिसको sanatan dharma माना जाता था।
देखिए, पहला विद्रोह तो आपको बुद्ध धर्म, बुद्ध को उसका श्रेय देना पड़ेगा।
गौतम बुद्ध ने किया। हाँ, या, बिल्कुल, बिल्कुल।
बौद्ध धर्म आया है ना, फिर जैन आए, जैन तो बौद्धों से भी पहले आए थे।
हम्म।
तो ये बहुत गंभीर अर्थों में भी इनमें बहुत हिंदुत्व में समानताएं भी रही इनकी और विभिन्नताएं भी रही, और विद्रोह का भी तत्व था उसमें। विद्रोह हुआ बिल्कुल, मूर्ति पूजा का, ईश्वरवाद का विरोध हुआ और बौद्धों ने तो किया। तो एक लंबी, बहुत ये जटिल, बहुत गहरे जटिल उलझे हुए सवाल हैं, इतिहास है, हम अभी उसमें जाने का इतिहास हमारे पास समय नहीं है। मोटे तौर पर यह समझना चाहिए कि ये आर्य समाज के बाद से सनातनी, हम सनातनी हिंदू हैं, ये कहने की जरूरत उसके आर्य समाज के विरोधियों को हुई, क्योंकि आर्य समाजी बहुत ज्यादा आक्रामक ढंग से उन पर हमला करते थे।
हाँ, बिल्कुल। हम्म।
तो आप जिस पर भी हमला करेंगे वैचारिक, तो वो जवाब तो देगा, वो भी तन के खड़ा हो जाता है।
हम्म। हम्म।
तो फिर ये आर्य समाजी बनाम सनातनी एक ऐसा वो बना, वो धीरे धीरे वो हट गया है। अब आप देखिए कि ना तो आर्य समाज पहले की तरह रहा है।
नहीं, उसका कारण ये भी है, माफ करिएगा आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, उसका कारण ये भी आपने सही कहा, उन लोगों ने विरोध किया, विरोध तो यहाँ तक गया कि स्वामी दयानंद की हत्या कर दी गई थी। ये सबको मालूम है कि उन्हें जहर दे दिया गया था। तो वो इसी कारण हुआ था क्योंकि वो बड़े आक्रामक थे और वो sanatan dharma का उन्होंने विरोध किया। उनकी जो सत्यार्थ प्रकाश है पूरी इसी पे आधारित है और उनकी भी फॉलोइंग अच्छी खासी बन गई थी, लेकिन क्योंकि उनकी मृत्यु, हत्या हुई और अर्ली हो गई, इसलिए शायद उतना फैला नहीं सके आर्य समाज को, नहीं तो हो सकता है स्थिति कुछ और होती।
आज भी आर्य समाज की बहुत एक मजबूत परंपरा है, बहुत सारे लोग हैं जो उनके शास्त्रज्ञ लोग हैं, शास्त्री हैं, जो वैदिक धर्म का, वेदों का बहुत अध्ययन करते हैं, प्रचार करते हैं, उस पर बोलते हैं और बहुत अच्छी अच्छी टीकाएं, व्याख्याएं उन्होंने वेदों पर, गीता पर, इन हमारे शास्त्रों पे की है। ये परंपरा चल रही है अभी। अब फिर बात बहुत लंबी हो जाएगी। जिसको सनातनी आज कहा जा रहा है वो दरअसल पौराणिक धर्म है, पौराणिक हिंदुत्व कह सकते हैं उसको।
हाँ, हाँ।
हालांकि वैसे तो हिंदू शब्द भी काफी बाद में आया और भारत का अपना शब्द नहीं है, वो बाहर से आया है, सिंधु से, हिंद आया, हिंदू आया, हिंदुस्तानी आया और इंडिया आया, इन सब का मूल एक ही है, सिंधु, हमारी जो नदी थी, उसके इस पार के लोग हिंदू हो गए, हिंद के हो गए, हिंदुस्तानी हो गए, भाषा हिंदी भी उसी से बनी।
हम्म, सिंधु नदी।
और उसके उधर बाहर के पश्चिम के, पूर्व के जो लोग थे उधर के, हमारे पश्चिम के, उन्होंने सिंधु के कारण उनको हिंदू कहा, ऐसा शुरू हुआ। और इंडिया, हमें ध्यान रखना चाहिए कि इंडिया शब्द की व्युत्पत्ति भी वहीं से हुई है, अंग्रेजों ने नहीं की थी, ये ग्रीक ने दिया है।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ।
ग्रीक्स ने 2300 साल पहले ग्रंथों में इसका इंडिका लिखा था मेगास्थनीज ने।
हाँ। इंडिका।
तो
हुँ, हुँ। मेगास्थनीज है, बिल्कुल, बिल्कुल।
अब जो सनातन कहा जा रहा है वो भी भ्रामक है। तो आप भारत जो हिंदू धर्म कहते हैं हम इसको वैष्णव धर्म कह लें या शैव शाक्त कुछ भी कह लें, भागवत धर्म कह लें, उसमें एक सनातन अंश तो है, लेकिन वो हिंदू बनाम अहिंदू, हिंदू मुसलमान ईसाई सिख, इसमें बांटा नहीं जा सकता, ऐसा कहीं शास्त्रों में है ही नहीं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
हिंदू धर्म शब्द भी बहुत ज्यादा बाद में आया है, पुराण काल में आया है।
राइट।
और अब वेदों की रचना शुरू हुई लगभग ईसा पूर्व 1500 से।
हुँ, हुँ, हुँ।
उस पर अभी विद्वानों में विवाद चलता रहता है, 1200 है, कुछ 1500 कहते हैं, कुछ लोग अब खींच के उसको 5000 साल पहले और 6000 साल पहले ले जाना चाहते हैं।
बिल्कुल।
हम उस विवाद में नहीं जाएंगे। पुराणों का जो
लेकिन राहुल, क्या ये जो इसको हिंदू धर्म कैसे एक का ही पर्यायवाची बताने का जो प्रयास हो रहा है बीजेपी द्वारा खास तौर से, वो कहाँ तक उचित है?
देखिए, वो एक राजनीतिक प्रयास है, हमें ये समझना चाहिए, और ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन सारी दुनिया में हुआ है और हम जानते हैं कि हम उससे बच नहीं सकते कि धर्म इतनी एक लोगों को आकर्षित करने वाली शक्ति है और उसकी अपनी शक्ति इतनी ज़्यादा है कि उसके राजनीतिक दुरुपयोग से कोई भी बचता नहीं है।
हुँ, हुँ। हुँ।
कोई देश काल परिस्थिति दुनिया में ऐसी नहीं रही जहां पर धर्म का दुरुपयोग ना हुआ हो, राजनीति में उसको हथियार ना बनाया गया हो।
हुँ।
यहाँ भी हो रहा है, पहले भी हुआ था।
हुँ, हुँ।
तो ये अब ये दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन हमें मानना पड़ेगा कि ये सच्चाई है।
हुँ, हुँ।
तो धर्म का, अपने अपने धर्म का और दूसरों के धर्मों का भी, उसकी निंदा करके भी धर्म का उपयोग किया जा रहा है अभी, और एक दूसरे धर्मों को लड़ाने की कोशिश भी हो रही है, ये भी एक राजनीति का हिस्सा है, हम जानते हैं ये बीजेपी की राजनीति का हिस्सा है।
हुँ। हाँ, हाँ।
तो सनातन तत्व तो हैं हमारे, बहुत सारे हैं, लेकिन अब मैं मनुस्मृति मेरे पास रखी है, मैं आपको पढ़ के सुना सकता हूँ कि मनुस्मृति क्या कह रही है, सनातन धर्म किसको कह रही है।
हुँ, हुँ।
जरा एक बार सुन लीजिए, अच्छा लगेगा आपको।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल बताइए।
ये है, और ये हम सब ने सुना हुआ बचपन से, ये श्लोक हमने देखिए पढ़ा है और सुना है। सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात न ब्रूयात सत्यमप्रियम प्रियम च नानृतम ब्रूयाद एष धर्मः सनातनः। यानी सत्य बोलो, प्रिय बोलो, अप्रिय न बोलो और अप्रिय सत्य न बोलो।
हुँ, हुँ।
जो झूठ है, जो सत्य नहीं है, वो भी मत बोलो।
मत बोलो।
यही सनातन धर्म है, एष धर्मः सनातनः। ये मनुस्मृति है
हुँ, हुँ।
जो ईसा,
नहीं, ठीक है। बहुत अच्छी, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। हाँ।
ठीक है। और ऐसे ऐसे महाभारत में भी आपको बार बार मिलेगा।
हुँ।
अब गीता की बात कर लीजिए, गीता में धर्म शब्द बहुत आया है।
हुँ।
धर्म का जो पारंपरिक अर्थ भारत में शास्त्रों में है, वो कर्तव्य के रूप में है। क्षत्रिय धर्म अलग है, ब्राह्मण धर्म अलग है, पुत्र धर्म अलग है, पति धर्म अलग है, स्त्री धर्म अलग है, वैष्णव धर्म अलग है।
हुँ, हुँ।
फिर उसमें संप्रदाय बन गए, शाक्त बन गए, शैव बन गए, वैष्णव बन गए, ये सब उसके फिर अलग अलग शाखाएं निकलती गई।
लेकिन राजनीति ने इसको जो है पॉलिटिकल पार्टीज़ का जो इस्तेमाल जो इसका कर रहे हैं, वो तो एक शक्ल दे दी। अब उसमें आज की डेट में उस धर्म की बात नहीं कोई करता कि क्षत्रिय धर्म ये है, ब्राह्मण धर्म ये है, फलाँ। लेकिन आज तो ये हो गया कि सब सनातन धर्म हिंदू धर्म है और अगर आपने उसकी आलोचना कर दी किसी भी चीज़ की, तो वो अनएक्सेप्टेबल है। तो ये आलोचना का तो हिंदू।
दिक्कत यह है कि हाँ, ये धर्म के जो सनातन अंश हैं उसके लिए तो हमें थोड़ा डूबना पड़ता है, पढ़ना पड़ता है।
हाँ।
पढ़ते रहे नहीं लोग, सुनी सुनाई से सारा जो खेल है, सारा जो बवंडर चल रहा है, ये सुनी सुनाई बातों पर चल रहा है।
हुँ, हुँ। हाँ।
लोग मूल ग्रंथ पढ़ते नहीं है।
बिल्कुल सही कहा आपने। हुँ, हुँ।
अगर वो पढ़ लें तो गीता में सबसे अंतिम उपदेश जो दिया है भगवान कृष्ण ने अर्जुन को, वो क्या कहा है उन्होंने सबसे अंत में, अंतिम उपदेश, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज अहम त्वा सर्व पापेभ्यः मोक्षयिष्यामि मा शुचः।
हाँ। हाँ, हाँ।
सारे धर्मों को त्याग कर मेरी शरण में आ जाओ। तो वो क्या, वो कौन से धर्म को त्यागने की बात कर रहे हैं?
हुँ, हुँ।
वो सारे कर्तव्यों को छोड़कर कि तुम सच कोई चिंता मत करो, सब कुछ छोड़कर मेरे शरण में आ जाओ, मैं तुम्हें सारे पापों से मुक्त कर दूंगा।
हुँ, हुँ। तो हाँ।
तो वो धर्म के विरुद्ध बात कह रहे हैं क्या? गीता के अंतिम, ठीक है ना।
नहीं।
तो ये समझना चाहिए हमें।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो परंपरा, जहाँ धर्म है, जहाँ संगठित धर्म है, वहाँ परंपरा होती है, संस्कृति यानी परंपरा।
हाँ, हाँ।
लेकिन परंपरा को जब हम एक स्थायी मान लेते हैं, उसको स्थिर कर देते हैं कि यही परंपरा है, इससे एक इंच आगे हम आगे पीछे नहीं हो सकते, तो यही गड़बड़ करते हैं।
हुँ, हुँ।
परंपरा को हम जड़ नहीं बना सकते।
बिल्कुल, यही है।
परंपरा और परिवर्तन ये साथ साथ चलते हैं।
परिवर्तन से परंपरा नष्ट नहीं होती, परिष्कृत होती है, समयानुकूल बनती है।
और ये मेरा ख्याल, और ये बात हिंदू धर्म से और ज्यादा और किसी धर्म में ये चीज नहीं है कि समय के साथ साथ ये आपने जो कहा बहुत अच्छे से आपने एक्सप्लेन किया।
खूब है नहीं, ये भी गलत धारणा है, ये भी गलत धारणा है। हम लोगों की दिक्कत ये हिंदुओं को हमें लगता है कि हमसे बेहतर कुछ है ही नहीं, जो हमारे पास है वो कहीं नहीं है।
हाँ। नहीं, नहीं, मैं इवॉल्व करने का जो स्कोप है और उसको समय-समय के साथ।
आप देखिए,
हाँ, बोलिए, बोलिए।
आप देखिए, इस्लाम में भी बहुत से सुधार आंदोलन हुए हैं। वहाँ एक इज्तिहाद नाम की चीज़ होती थी, यानी धर्म के जिन विषयों पर धर्म में शंका होती थी लोगों को, विद्वानों को, क्योंकि जहाँ बुद्धि है जहाँ वहाँ तो प्रश्न होंगे, संशय होगा, शंकाएं होंगी, वहाँ आपस में बैठकर उन पर चर्चा की परंपरा थी, वो नष्ट हो गई।
हुँ, हुँ। हाँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
ईसाइयत में, क्रिश्चियनिटी में आप देखिए कि एक समय था जब पृथ्वी को गोल माना जाता था और गैलीलियो को तो फांसी पे चढ़ा दिया,
हाँ। फांसी में हाँ, हाँ, हाँ।
जिसने कहा कि धरती धरती फ्लैट है, हाँ, फ्लैट नहीं है, गोल है, उसको तो मृत्युदंड दे दिया गया।
जब फ्लैट गोल नहीं फ्लैट माना जाता था, जो उसका सपाट माना गोल है।
लेकिन उसके बाद समय समय पर पोप ने परिवर्तन किए, जो नई चीजें थी उनको माना, और आज भी क्रिश्चियनिटी में भी कितनी धाराएं बन गई हैं।
मृत्युदंड दिया गया। हुँ।
एक धारा है जो आधुनिक चीजों को मानती है, एक धारा अभी भी ऐसी है जो बिल्कुल वही बाइबल की दुनिया में लौट जाना चाहती है।
हुँ, हुँ। <unintelligible>
जैसे इस्लाम में भी ये समस्या है कि वो छठी शताब्दी के इस्लाम में उसी अरब परंपराओं में और संस्कृति में लौट जाना चाहते हैं, और कुछ हिंदुओं के साथ भी ये समस्या हो रही है कि वो वैदिक काल में जाना चाहते हैं, पौराणिक काल में जाना चाहते हैं।
हाँ। हाँ। जी, जी।
तो ये इससे किसी धर्म का भला नहीं होता, ना तो लोगों का भला होता है, लोग भ्रमित होते हैं।
हाँ।
धर्म आगे ले जाने वाली चीज है हमें, वो हमें पीछे थोड़ी ले जाती है। ऐसा धर्म क्यों का क्या फायदा जो हमें अपना आज का जीवन और आने वाले कल का जीवन जीने में मदद ना करे।
एग्ज़ैक्टली।
हमें वो धर्म चाहिए।
क्योंकि यही यही राहुल, हम यही चीज आपसे समझना चाह रहे हैं कि जो आज अब हम पॉलिटिकल क्वेश्चन पे आते हैं कि किस तरीके से आज जो राजनीतिक पार्टियां इसका जो इस्तेमाल कर रही हैं इसी के लिए कि जिससे धर्म पीछे जा, जिससे सोसाइटी को पीछे लिए जा रहे हैं और वहां तक सीमित करे दे रहे हैं कि नहीं, आप इसी चार दीवारी के अंदर आप रहेंगे और आपने इससे जरा सा भी अगर आपने डेविएट किया तो आप अधर्मी हो गए।
जी।
और यही होते हुए दिख रहा है इस मामले में भी कि sanatan dharma का जहां तक ये udhayanidhi stalin का सवाल है, उसी को लेके सारी कंट्रोवर्सी उठी है, सारा जो विरोध हो रहा है। और आज बीजेपी को लगता है जैसे कोई एक पॉइंट मिल गया है जो उस udhayanidhi stalin की गलती की वजह से है, लेकिन अब उसको पूरा लेकर के संभाल, ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं मोदी जी ने क्या बोला।
एक घमंडिया गठबंधन की नीति है भारत की संस्कृति पर हमला करने की।
इंडी अलायंस का निर्णय है, भारतीयों की आस्था पर हमला करो। इंडी अलायंस घमंडिया गठबंधन की नीयत है भारत को जिस विचारों ने, जिस संस्कारों ने, जिस परंपराओं ने हजारों वर्ष से जोड़ा है, उसे तबाह कर दो। जिस सनातन से प्रेरित होकर देवी अहल्याबाई होलकर ने देश के कोने कोने में सामाजिक कार्य किए, नारी उत्थान का अभियान चलाया, देश की आस्था की रक्षा की, ये घमंडिया गठबंधन, ये इंडी अलायंस उस सनातन संस्कारों को, परंपरा को समाप्त करने का संकल्प लेकर के आए हैं।
ये आपने राहुल, आपने सुना, ये पहले भी सुन चुके हैं हम लोग, लेकिन ये हमने खासतौर से दर्शकों को दिखाना चाह रहे थे कि देखिए किस तरीके से, किस एक्सटेंट तक उसको ट्विस्ट किया जा रहा है और कितना बढ़ा चढ़ा के वो चीज बताई जा रही है। पॉलिटिकल फायदे के लिए करते हैं पॉलिटिशियंस, लेकिन ये खासतौर से बीजेपी जिस तरीके से हर धार्मिक चीज को ट्विस्ट करके, और ये इसमें जो ये बोला है इन्होंने, ये बिल्कुल सत्य नहीं है। इंडी अलायंस इनके हिसाब से इंडिया नहीं है, वो इंडी अलायंस है। तो लेकिन ये जो है, ये एक नाजायज इस्तेमाल है कि नहीं धर्म का?
ये कोई छोटा मोटा नेता कहता है ऐसा तो हम समझ सकते थे, लेकिन मुझे बहुत दुख है कि ये हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी इस भाषा में बात कर रहे हैं, क्योंकि ये सब जानते हैं और इस देश की जनता इतनी मूर्ख नहीं है, वो जानती है कि यह गठबंधन क्यों बना है। ये गठबंधन बीजेपी का, एनडीए का एक राष्ट्रीय विकल्प तैयार करने के लिए बना है। तो इस देश में, और ये इतने मूर्ख लोगों का लोग तो है नहीं, वो लोग अपने अपने प्रदेशों में सत्ता में बैठे हुई पार्टियां हैं, उसमें शामिल हैं, वो लोग चुनाव जीतते हैं, चुनाव लड़ते हैं, उसमें से कई लोग राष्ट्रीय स्तर पे भी शासन कर चुके हैं। उनको पता है इस देश में जनता कितनी संवेदनशील है और कितनी समझदार है और धर्म कितना संवेदनशील और कीमती चीज है। तो वो ये जानते हैं कि ये sanatan dharma को, सनातन संस्कृति को, हिंदू संस्कृति को मिटाने के लिए गठबंधन नहीं बना है। ये बिल्कुल सरासर झूठ है, झूठ है।
नहीं बना।
मुझे बहुत दुख है इस बात का कि प्रधानमंत्री जी स्वयं इस तरह की बात कर रहे हैं। उनके विरोध के हजार तरीके हैं आपके पास, आप इस गठबंधन की खूब आलोचना कर सकते हैं, बहुत सारे मौके हैं। लेकिन हमें यह भी कहना पड़ेगा कि इसकी ये जो हथियार है ये दिया किसने ये बीजेपी के हाथ में? ये तो उदयनिधि दिया।
नहीं, वो तो हमने शुरू में ही कहा।
तो ये मैं ये मानता हूँ बहुत दृढ़ता से कि इंडिया गठबंधन के सभी डीएम को नहीं मानता, उनको छोड़ दीजिए। हालांकि स्टालिन खुद इस बात पर अपने कदम पीछे हटा चुके हैं, उदयनिधि की बात पे वो उससे सहमत नहीं है, और शायद कांग्रेस ने भी कहा है कि हम सर्वधर्म समभाव में यकीन रखते हैं, लेकिन सबको, सारे सदस्य दलों को इस बात पर दो टूक कहना चाहिए कि हम सनातन को मिटाओ इस विचार का खंडन करते हैं, इसकी निंदा करते हैं।
हाँ। हुँ।
ये इस देश में कह के आप नहीं चल सकते, ये बहुत गलत है, बहुत मूर्खतापूर्ण बात कही है उन्होंने और बहुत ज्यादा निंदनीय बात कही है उदयनिधि ने।
हुँ, बिल्कुल।
और उसके बाद जो राजा ने उसको दोहराया है, तो इतनी घटिया बातें हैं कि आप उसकी किस किस से तुलना कर रहे हैं, मतलब इतना घटिया स्तर है, तो वो अगर घटियापन दिखाएंगे तो उनको जवाब भी तो घटिया ही मिलेगा।
हाँ। नहीं तो अब udhayanidhi और राजा जिस स्तर के नेता हैं, तो नरेंद्र मोदी तो उस स्तर के नहीं है। नरेंद्र मोदी अपने आप को उस स्तर पे गिरा करके उसी भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं।
वो हाँ, नहीं करना चाहिए उनको, नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए।
ठीक है, आज की डेट में राजनीतिक, हाँ, बिल्कुल। लेकिन ये आपको नहीं लगता कि अगर आपने बड़ा अच्छा कहा कि इसमें ज़रूरी है कि इंडिया अलायंस के कॉन्स्टिट्यूएंट्स जो हैं, वो अब इस बात का बिल्कुल विरोध कर सकते हैं, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शब्द उनके मुँह में डाल रहे हैं, जो उनके लिए एट्रिब्यूट कर रहे हैं कि इंडिया अलायंस जो है वो ये चाहता है कि सनातन, बिल्कुल इसको स्ट्रांगली अपोज़ कर सकते हैं कि उनका कोई तात्पर्य नहीं है कहने का ये कहीं किसी सूरत में कि सनातन धर्म को खत्म किया जा रहा है। क्योंकि यही तरीका अपना करके वो वोटर्स को मिसगाइड करना चाहते हैं। लेकिन आपको लगता है कि वोटर इतना जो है इतना बेवकूफ है कि वो मान लेगा कि भाई ये जो है क्योंकि उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स में से एक आदमी ने इस तरीके से कहा कि उसको मिटा देना चाहिए, तो सारा अलायंस जो है वो पूरा खत्म हो जाएगा इसी पे, कि सब ये अधर्मी लोग हैं।
देखिए, इतना सरल तो कुछ भी नहीं होता शरद, आप और हम जानते हैं, इतने साल से हम लोग 40 साल से पत्रकारिता कर रहे हैं। लेकिन जैसे अभी आपने देखा प्रधानमंत्री जी की जो आपने बाइट दिखाई, उसमें उनके श्रोताओं में कुछ महिलाएं दिख रही थी, आप देखेंगे तो आपको भी दिखेंगी, मुझे दिखी।
हाँ। हाँ।
अब ये जो महिलाएं हमारी दिख रही हैं, हमारी ग्रामीण महिलाएं, आप उनकी कल्पना कीजिए कि उनके मन पर जब वो ये सुनेंगे, या प्रधानमंत्री की वो बहुत इज्जत करती हैं, उनको बहुत मानती हैं, है ना।
हाँ।
अगर प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि ये जो अलायंस बना है ये सनातन संस्कृति को, सनातन को मिटाने के लिए बना है, उसी के लिए बना है, तो क्या उन पर कोई भी असर नहीं होगा?
हाँ, बिल्कुल।
वो कोई विश्लेषक नहीं है,
नहीं, इसी के जवाब देने की ज़रूरत है।
हमारी आपकी तरह वो विश्लेषक नहीं है, ये सरल लोग हैं और जिस पर उनकी श्रद्धा है, उनकी प्रधानमंत्री पर श्रद्धा है।
हुँ, एग्री।
और इस देश में बहुत बड़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जो उनकी बातों को गंभीरता से लेते हैं।
बिल्कुल।
ये प्रधानमंत्री के ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी डालता है जिसका वो निर्वाह अक्सर नहीं करते, जैसा कि वो अब कर रहे हैं। वो नहीं कर रहे हैं, प्रधानमंत्री पद की गरिमा और मर्यादा के अनुकूल वो बात नहीं कर रहे हैं। लेकिन इसका राजनीतिक पक्ष ये है कि उनकी इस बात का कुछ लोगों पर, हमारी इन महिलाओं पर, जो बहुत धर्मप्राण हमारी जनता है, उस पर कुछ तो असर होगा ही। इसका राजनीतिक नुकसान इंडिया गठबंधन को होगा और बीजेपी को इसका फायदा उठाने का, इसको भुनाने का एक बहुत अद्भुत जबरदस्त हथियार मिल गया है। और वो क्यों नहीं करेंगे? राजनीति में है, सब लोग अपने अपने हथियार चला रहे हैं।
लेकिन इस ये बिल्कुल सही कह रहे हैं आप कि गलती, जो मैंने शुरू में ही कहा कि गलती udhayanidhi stalin की थी और बीजेपी उसका भरपूर फायदा उठा रही है। और इसमें किस तरीके से अब इस पे डिपेंड करता है इंडिया अलायंस कितना अपनी बात पहुंचा सकता है। यह बात आपकी सही है कि एक बहुत बड़ा तबका है इस देश में जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात आंख बंद करके विश्वास करता है, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक कल्ट क्रिएट कर दिया है इस देश में, जो शायद आज से पहले कभी नहीं हुआ। इंदिरा गांधी के जमाने में भी इस तरीके की वो हुई थी, लेकिन इस एक्सटेंट की शायद नहीं थी। और जब कल्ट बन जाता है, जो कि हमने बहुत से और देशों में भी देखा है, यूरोप के देशों में देखा है, तब आदमी सवाल नहीं पूछता। और सवाल नहीं पूछना जो है, मुझे लगता है कि बहुत दुर्भाग्यपूर्ण होता है। तो और खासतौर से लोकतंत्र में अगर आप सवाल ना पूछें तो स्थितियां और बिगड़ती हैं। और इसमें भी यही किया जा रहा है कि ऐसी एक पूरी कहानी गढ़ करके, ये कहानी गढ़ी जा रही है और इसको किस तरीके से, बिल्कुल सही बात है, लेकिन sanatan dharma जिसकी जो एक्चुअल sanatan dharma है, जिस चीज की इजाजत देता है फ्रीडम की, फ्रीडम ऑफ स्पीच की, लिबरलिज्म की, सोच की, विचार की, वो जो है आप इसमें ये कह करके योगी आदित्यनाथ ने तो कह दिया कि कोई आलोचना करेगा तो वो बर्दाश्त नहीं होगी, आलोचना नहीं करने देंगे किसी को हम। वो कहीं से उसका वो उसके लिए क्या कहते हैं आप?
अब मैं <laughs> योगी जी पे ज़्यादा टिप्पणी नहीं करना चाहता, लेकिन वो अपनी ही परंपरा के विरुद्ध बात कर रहे हैं।
<laughs>
एक और मैं उदाहरण आपको मनुस्मृति से ही देना चाहता हूँ।
एक मैं और आपसे इसी में योगी जी की बात है, I am sorry to interrupt you. ये योगी जी का जिस मठ के वो आज सब सर्वे सर्वा हैं, बाबा गोरखनाथ की जो इतिहास बताता है, उन्होंने ये मठ क्रिएट ही इसलिए किया था, जो sanatan dharma की जो प्रैक्टिसेस थी, जो कुरीतियां थी उसमें, उसके विरोध में खड़ा किया था।
जी।
क्योंकि जो ब्राह्मणिकल ऑर्डर था, जहां मंदिरों में छोटी जाति के लोगों को जाने नहीं दिया जाता, उन्होंने ये मठ उन लोगों के लिए क्रिएट किया था। ये तो हिस्टोरिकल फैक्ट है।
तो वो जो आपने कहा कि योगी जी वो अपनी ही परंपरा के खिलाफ, जहाँ की आज की डेट में उनको उनको बड़ा बुरा लगता है। मैंने एक इंटरव्यू में उनसे एक बात ये बात कही तो बहुत बहुत नाराज हो गए थे कि नहीं नहीं आपको गलत पता है, वो यही सनातनी प्रैक्टिस करते थे वो। उन्होंने तो पूरा इंस्टीट्यूशन क्रिएट किया था बाबा गोरखनाथ।
वो तो नाथ संप्रदाय जो है, नाथपंथी योगी होते थे, कनफटे योगी होते थे। वो कोई
हम्म,
आश्रमों में बैठकर संस्कृत के शास्त्र वगैरह नहीं बताते थे।
नहीं करते।
वो घूम घूम के जो धर्म के मूल तत्व हैं और योग, हमारा जो अष्टांग योग है, उसकी बातें लोगों में फैलाते थे।
हम्म हम्म हम्म
उसमें कोई जाति भेद नहीं था उस तरह का, क्योंकि योग की परंपरा में तो जातियों का, उसमें ब्राह्मण और अब्राह्मण ये भेद नहीं मिलता कहीं पे, तो सबके लिए है, सर्वसुलभ है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो दूसरी बात हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि योगी होना, अपने को योगी कहना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी की बात, बहुत बड़ी बात है।
हम्म हम्म हम्म
मैं समझता हूँ आदित्यनाथ जी हमारे, वो उस मठ के महंत हैं।
हम्म,
महंत यानी जो, और वो बहुत बड़ा मठ है, पुराना मठ है, तो उसका सारा प्रबंधन करना, उसकी सारी व्यवस्था करना, ये एक महंत के होता है।
हाँ, बहुत पुराना मठ।
आपने उनको धर्म प्रवचन करते हुए कितनी बार सुना है?
हाँ हाँ।
गीता के या हमारे शास्त्रों के या पुराणों के या उपनिषदों के या वेदों के उदाहरण देते हुए आपने कितना सुना है? मैंने तो नहीं सुना, हो सकता है मैं अज्ञानी हूँ, लेकिन आप तो वहीं रहते हैं लखनऊ में।
हम्म हम्म। मैंने भी नहीं सुना। नहीं,
तो लेकिन अब धर्म ऐसी चीज है जिसके बारे में कोई भी कुछ भी कह सकता है।
नहीं सुना है कभी।
सब समझते हैं कि जो धर्म है मैं समझता हूँ, मैं जानता हूँ धर्म क्या है।
हम्म।
अब मैं आपको धर्म के एक
एक एक एक चीज मैं आपसे और पूछना चाह रहा हूँ। अच्छा बोलिए। नहीं, मैं खाली पूछ रहा था कि जो जो sanatan dharma की जो जिस जिस कॉन्टेक्स्ट में sanatan dharma आज इस्तेमाल हो रहा है, इसमें इसके जरिए से जातिवाद भी बहुत फैला है और जो कि बेसिक वैदिक फिलॉसफी के खिलाफ है। तो ये तो आप मानते हैं कि इसमें जो जातियों का जिस तरीके से वो किया गया है, जातियां निर्धारित की गई हैं, वो ओरिजिनल वैदिक रिलीजन में नहीं थी।
देखिए, केवल वैदिक तक ही हम अपने को वेद काल तक ही सीमित रख लेंगे तो फिर उसके बाद जो एक लगभग 5000 4000 साल की जो हम, लेकिन
नहीं, ओरिजिनल क्योंकि वेद वेद सबसे पुराना धार्मिक डॉक्यूमेंट।
सबसे पुराना है, लेकिन वेद ही बाकी कुछ ओरिजिनल नहीं है, मौलिक नहीं है, ऐसा हम नहीं कह सकते। उपनिषद भी मौलिक हैं, पुराण भी मौलिक हैं, वो नकल करके नहीं लिखे गए हैं।
है। उपनिषद उपनिषद उसके उसका इंटरप्रिटेशन है वेदों का।
तो उनका ज्ञान कांड है वेदों का।
बट बाद बाद में आए, बाद में आए।
और जी, और पुराण भी आखिर हैं तो मौलिक ना, वो लिखे गए हैं। और हमारी परंपरा के अनुसार हमारे पुराण भी, पहले तो एक ही पुराण था, वो इतना बड़ा था कि वो किसी कोई उसको पढ़ ही नहीं सकता था।
हाँ।
तो व्यास ने, जिन्होंने महाभारत लिखी, जिन्होंने एक ही वेद था, वेदों के 3 भाग किए, उन्हीं वेद व्यास ने, उनको वेद व्यास कहते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
वेद हालांकि वो एक पीठ है, वो एक परंपरा है, एक व्यक्ति ये सब नहीं कर सकता था, लेकिन परंपरा ये कहती है कि वेद व्यास ने ही पुराणों की भी रचना की।
हाँ, वेद व्यास।
लेकिन हम जानते हैं कि उसके बाद जो बहुत शोध हुआ है, आज वो चल ही रहा है कि पहली शताब्दी से लेकर ईसा के बाद की पहली शताब्दी, यानी सन 1000 से या उसके कुछ पहले से या एक उसके कुछ बाद से शुरू होकर 14वीं सदी तक, सन 1400 1300 तक पुराण लिखे जाते रहे हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
पुराण 108 तो मुख्य पुराण हैं, इसके अलावा अनगिनत पुराण और हैं, कुल संख्या तो 300 के आसपास जाती है।
हुँ, हुँ। हाँ। हुँ। और है। हुँ।
और उसमें भी
समय के साथ-साथ वो जुड़ते गए, समय के साथ-साथ जुड़ते गए अलग-अलग काल में।
उसमें महत्वपूर्ण यह है कि उनका रचना काल अलग अलग है। पहले सबसे पहले कौन सा लिखा गया, उसके बाद कौन सा आया, फिर कौन सा आया, फिर कौन सा आया, सब एक साथ नहीं लिखे गए।
हुँ।
सारे वेद भी एक साथ नहीं लिखे गए, उपनिषद एक साथ नहीं लिखे गए, ठीक है ना।
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ।
कोई क्रम से होती है, एक के बाद दूसरी होती है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन ये एक जो एक मनों में लोगों के एक मानस बना हुआ है कि वेद आए एक साथ, अचानक सब प्रकट हो गया, अचानक सारे पुराण प्रकट हो गए, सारे हमारे देवता प्रकट हो गए, ऐसा नहीं होता। इस पर खूब शोध हुआ है।
हुँ, हुँ।
अब मैं एक आपको सबकी अपनी जानकारी के लिए भी, और लोग जानते ही होंगे मैं समझता हूँ, धर्म पर मनुस्मृति क्या कहती है।
हुँ, हुँ।
हमारे यहाँ 100 से अधिक तो स्मृतियां हैं, धर्मशास्त्र जिसको कहते हैं।
हुँ, हुँ।
तो एक श्रुति और स्मृति वो अलग अलग पड़ा, तो स्मृतियां भी कितनी, श्रुति तो ठीक है साहब, वेद और उपनिषद और आरण्यक और ब्राह्मण ग्रंथ, ये जो 4 तरह के ग्रंथ हैं, इनको हम श्रुति मानते हैं।
हुँ, हुँ।
उसके बाद जो कुछ है, धर्मशास्त्र, स्मृतियां, पुराण, ये सब स्मृतियां हैं।
हाँ, हाँ।
अब मनुस्मृति में कह रही है, वो धर्म के 10 लक्षण बता रही है।
हुँ, हुँ।
धृति क्षमा दमोस्तेयम शौचम इंद्रिय निग्रह धीर विद्या सत्यमक्रोधो दशकम धर्म लक्षणम।
हुँ, हुँ।
10 लक्षण है। धृति यानी धैर्य, क्षमा, दम यानी संयम से अपने इंद्रियों का दमन करके रहना, अस्तेय चोरी न करना, शौच बाहर और भीतर की शुद्धता पवित्रता, इंद्रिय निग्रह इंद्रियों को वश में रखना, धी सत्कर्मों में बुद्धि को लगाना, बुद्धि को कहते हैं धी, विद्या सत्य, सत्य का आचरण, और अक्रोध क्रोध न करना।
हुँ, हुँ।
ये धर्म के 10 लक्षण हैं।
हुँ।
याज्ञवल्क्य ने 9 लक्षण गिनाए हैं, उन्होंने उसमें अहिंसा भी जोड़ा है, गौतम ने कुछ और बताए। तो इतनी ये है धर्म।
हुँ।
इसमें चोटी रखना, इसमें जनेऊ पहनना, इसमें ये सब नहीं है।
बिल्कुल।
वो सब बाद में आता है वो, लेकिन ये मूल धर्म नहीं है, ये sanatan dharma नहीं है।
वो जोड़ा गया।
sanatan dharma यानी मानवीय व्यवहार के वो श्रेष्ठतम मूल्य जो सर्वकालिक हैं और सार्वभौमिक हैं। हर देश में, हर काल में, हर परंपरा में, हर धर्म में सत्य बोलना, क्षमा करना, अहिंसा करना, किसी को कष्ट न देना, दूसरे का हित करना, अहित ना करना, ये सारे सब जगह मिलते हैं हमें।
बिल्कुल।
चोरी ना करना, तो ये जो ये है धर्म का सनातन अंश।
बिल्कुल। जो कि यूनिवर्सल ट्रूथ है, जो कि और ये शायद हर धर्म में ये चीजें बताई जाती, लेकिन आज के डेट में, जो आज की तारीख में जिस तरीके से इसको इस्तेमाल किया जा रहा है, वो उसमें जाहिर है ये जो एलिमेंट्स जो आपने बताया जो कि फंडामेंटल्स हैं, वो ना रह करके औपचारिकताओं पे ज्यादा आ गया है और रिचुअल्स पे आ गया है।
बाकी ये यूनिवर्सल, बिल्कुल
और वही रिचुअल्स को लेकर के जो sanatan dharma का राजनीतिज्ञ इस्तेमाल कर रहे हैं, वो उससे साफ दिखता है कि वो कहीं ना कहीं, हाँ बिल्कुल, हम आप, हाँ आपका क्योंकि समय आपके पास, हाँ बोलिए बोलिए।
शरद, हाँ, मैं अंत में एक दो बात इजाजत दें तो, एक तो मैं गुजारिश सबसे ये करूंगा, सबसे कि जो अपने को हिंदू मानते हैं उनसे ये अनुरोध करूंगा कि कृपया अपने मूल धर्म ग्रंथ जरूर पढ़ें, पढ़ के बोलें, पढ़ के समझें।
बिल्कुल।
बिना खुद पढ़े, बिना शास्त्रों को कुछ न कुछ थोड़ा बहुत पढ़ें, सारे के अनुवाद मौजूद हैं, गीता ही पढ़ लें या रामचरितमानस पढ़ लें, थोड़े से उपनिषद पढ़ लें, सबके अच्छे हिंदी अनुवाद उपलब्ध हैं। बिना पढ़े बात न करें। एक बुनियादी परिचय हम सबका अपने अपने धर्म और अपनी परंपरा से, अपने शास्त्रों से होना चाहिए। दूसरी बात कि ये जो वर्णाश्रम धर्म है, वर्णाश्रम व्यवस्था,
हम्म।
इसमें मनुस्मृति और स्मृतियों के समय, यानी आज से 3000 साल पहले, तो उसकी कोई प्रासंगिकता हो सकती थी। और मैं मनुस्मृति देखता रहता हूँ, दूसरी स्मृतियाँ भी, उसमें आज के लिए ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो आज स्वीकार नहीं की जा सकती।
हम्म। हम्म।
वर्णाश्रम व्यवस्था, आश्रम व्यवस्था तो कहीं चल ही नहीं रही है।
हम्म।
कौन है जो आश्रम व्यवस्था के अनुसार चल रहा है? यानी 25 साल का ब्रह्मचर्य, उसके बाद अगले वो, उसके बाद वानप्रस्थ और संन्यास।
बिल्कुल।
कौन लेता है वानप्रस्थ? कौन ले रहा है संन्यास?
हम्म।
कोई नहीं लेता। तो कहाँ है आश्रम व्यवस्था? वर्णों में मिलावट, ये तो महाभारत काल से शुरू हो गई थी, ये तो वैदिक काल से भी शुरू हो गई थी। मनुस्मृति के अपने उसमें वर्णन है, वर्ण संकरों का वर्णन है, तो ये तब से चल रहा है। कौन ये कह सकता है कि वो शुद्ध, उसका वर्ण या उसकी जाति शुद्ध है?
हम्म।
कोई नहीं कह सकता, ये है ही नहीं। तो ये अब
लेकिन हकीकत में तो ऐसा ही है कि यही डिस्क्रिमिनेशन इसी के बेसिस पे तो होता है।
कि हाँ, क्योंकि मनु की भी चीजें, इसलिए ये हम में होनी चाहिए बात कि भाई हमारे शास्त्रों में उस समय के अनुरूप कुछ बात अगर कही गई है तो वो आज हमारे लिए हम उसको ज्यों का त्यों स्वीकार कर लें, ये नहीं स्वीकार होगा।
मनु के
उसको बदलना जरूरी है।
बिल्कुल।
जो आज नहीं चलेगा उसको छोड़ देना चाहिए, उसका बचाव नहीं हम कर सकते।
तो ये
अब स्त्रियों के लिए, शूद्रों के लिए जिस तरह की बातें कही गई हैं, जो बिल्कुल एकदम साफ साफ असमानता है, विषमता है, और उसमें बहुत आपत्तिजनक चीजें हैं जो आज के लिए हमारे लिए आपत्तिजनक है।
बिल्कुल।
मैं उस समय तो हम कोई था नहीं, हम में से कोई भी, तो उनको भी तो धर्म में, इस धर्म के संगठित जो संगठित स्वरूप है, लौकिक स्वरूप है, उसमें सुधार परिवर्तन अनिवार्य है।
बिल्कुल।
वो नहीं होगा तो फिर गंदगी ही आएगी, वो विकृति आएगी।
बिल्कुल।
तो सुधार तो चाहिए ही चाहिए हमें, हर धार्मिक सुधार जिसको हम कहते हैं।
नहीं बहुत ही अच्छी बात कही है आपने, बड़े स्पष्ट तरीके से, बड़े अच्छे तरीके से आपने बात समझाई और मुझे लगता है कि आज के पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में जो राजनीति इसमें प्ले की जा रही है, अगर जो विपक्ष का अलायंस है वो इन्हीं बातों को अच्छी तरीके से लोगों के पास लेके जाता है, तो हो सकता है ये जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो प्रयास कर रहे हैं लोगों को ये बताने का कि इंडिया अलायंस इस पूरे sanatan dharma के खिलाफ है, ये हो सकता है उल्टा उनको महंगा पड़ जाए। अगर लोगों में ये बात बैठ जाए कि ये मनुस्मृति को फैलाना चाहते हैं जिसके जरिए आप दलितों और पिछड़े जातियों, छोटी जातियों को आप उनके साथ भेदभाव करते हैं, क्योंकि अगर आप उस तरीके के sanatan dharma की अगर बात करते हैं तो वो आम लोगों में नहीं एक्सेप्टेबल होगा, क्योंकि उसमें जो जातियों के साथ जो डिस्क्रिमिनेशन है वो जाहिर है बिल्कुल उचित नहीं है। और जो जातियां डिस्क्रिमिनेशन
देखिए, उसको अब संवैधानिक रूप से हटा दिया गया है अभी, लेकिन लोगों के दिमाग पे असर है, ऊंच नीच का भाव है, छुआछूत का भाव है, इसलिए उसके हमें उदाहरण दिखते रहते हैं।
है
वो व्यवस्था अब लागू नहीं है।
नहीं, हम तो जब राजनीति की बात कर रहे हैं, हाँ बिल्कुल सही बात है, नहीं वो तो, लेकिन राजनीति में तो उसका इस्तेमाल किया जा रहा है ना, तो मैं तो उस कॉन्टेक्स्ट में खाली कह रहा हूँ कि अगर ये बात लोगों तक पहुंचती है तो ये कहना इंडिया अलायंस के खिलाफ कि वो उनको महंगा पड़ सकता है, जो कि उदयनिधि के स्टेटमेंट से बिल्कुल आपने सही कहा कि इंडिया अलायंस का नुकसान होता है, लेकिन अगर इंडिया अलायंस वाले अच्छी तरह इस बात को जनता के पास लेके जाते हैं तो हो सकता है ये उल्टा नरेंद्र मोदी को ही महंगा पड़ जाए।
अब मनु की
आज के लिए इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया राहुल देव, आप हमने इतना समय दिया, आप हमारे साथ आए, बहुत बहुत धन्यवाद। और आपने इतनी विस्तार से और इतनी क्लैरिटी के साथ लोगों को जो समझाया है, I am sure लोगों के जहन में बात डीप बैठेगी। नमस्कार।
मौका देने के लिए बहुत धन्यवाद शरद। <chuckles>